दिल्ली मेट्रों में बिकिनी पहने हुए एक लड़की का वीडियो ऐसा वाइरल हुआ कि लड़की के ट्रेस पर सोशल मीडिया पर भूचाल आ गया। और उन्होंने इसे अपनी आजादी से जोड़ा है। एक टीवी चैनल को दिये इंटर्व्यू में चनाना ने कहा ये मेरी आजादी का मसला है चाहे मैं कैसे कपड़े पहनूँ। चनाना ने कहा मैं ये पब्लिसेटी है मशूर होने के लिए नहीं कर रही हूँ। लोग क्या क पहले मेरे दोस्त ने उनकी तस्वीर दिखाई तब पता चला। हलंकि चनाना ने कहा कि उनकी पसंद से उनके घर वाले काफी नाराज है। उनके पड़ोसी उसे रोज धंकी देते हैं। लेकिन कुछ लोग उनके बारे में क्या सोचते हैं इससे उन्हें कोई फर्क नहीं अगर मेरे कपड़ों से दिक्कत है तो उनको उन लोगों से भी दिक्कत होनी चाहिए जिन्हों ने ये वीडियो शूट किया। लेकिन अंग्ने लाइन में मुझे किसी प्रकार की दिक्कत नहीं हुई। ये पूछने पर कि ऐसे कपड़े पहनने पर सुरक्षा की जिन्ता होती है। इस पर रिदम चनाना ने कहा कि मुझे कोई दिक्कत नहीं है। हाँ ये जरूर है कि कमेंट और चेट्छार की बातें होती है लेकिन इसे मैं एग्णोर करती हूँ।